नमस्कार। सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातक यहाँ हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। सबसे पहले देखें, हथेली की जो आकृति है ये आयताकार है और हथेली की जो श्रेणी होती है, जो प्रकार होते हैं, उसमें सबसे उच्च श्रेणी की हथेली है। तो ये बहुत अच्छा है। निश्चित तौर पे एक एनालिटिकल स्वभाव वाला व्यक्तित्व रहेगा, एक दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व रहेगा, एक रिसर्च वाला, एक शोध वाला और एक जिज्ञासु प्रवृत्ति वाला व्यक्तित्व निश्चित तौर पे आपका रहेगा। करियर के मामले में देखें तो जिस काम में बोलने से बहुत ज़्यादा काम चलता हो या जिसमें मस्तिष्क का बहुत ज़्यादा काम चलता हो, शारीरिक मेहनत की ज़रूरत कम करनी पड़ती हो, ऐसा करियर आपके लिए ज़्यादा सुटेबल रहेगा, तरक्की देने वाला रहेगा और ऐसे करियर में आप खूब उन्नति भी जीवन में करेंगे। दूसरी बात अगर हम देखते हैं, हथेली की जो खूबसूरती है, जो इसकी रंगत है, जो इसका औरा मंडल है, वो बहुत अच्छा है। थोड़ा सा समय तो लग रहा है, लेकिन ये दिखाई दे रहा है आप इस समस्या से निकल करके एक बेहतरीन जीवन जीने वाले हैं। आपका भाग्य हंड्रेड परसेंट आपका साथ देने वाला है, जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा और जीवन में खुशनुमा माहौल बना रहेगा। ये स्पष्ट तरीके से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। वर्तमान में दो चीजें बहुत खराब है, इन चीजों से आपको उभरना है, इनको ठीक करना है। सबसे पहले देखेंगे आपकी जो ये रिंग फिंगर है और इसके नीचे का जो ये भाग है, इसको हम सूर्य का पर्वत कहते हैं। इस सूर्य के पर्वत में अगर आप देखेंगे, ये रेखाएँ इस प्रकार से आ रही हैं और जो है इस प्रकार से नीचे की ओर ये देख रही हैं बुध की तरफ। इसका सीधा सा मतलब है कि आप अपने जीवन काल में लगातार उलझे हुए हैं। सम्मान तो आता है, लेकिन परेशानियाँ, बदनामी इत्यादि चीजें भी साथ-साथ आ जाती हैं। ऐसा लग रहा है कि आपकी परेशानियाँ जैसे खत्म ही नहीं हो रही है, आपका तनाव जैसे खत्म ही नहीं हो रहा है, आप परेशानियों से मुक्ति ही नहीं ले पा रही हैं। ये इन चीजों को दिखा रहा है और ये बता रही है कि मन में बहु विचार उत्पन्न हो रहे हैं करियर को लेके। कभी ये करना चाह रहे हैं, कभी वो करना चाह रहे हैं, लेकिन न तो ये कर पा रहे हैं ठीक से, न वो कर पा रहे हैं। किसी एक चीज में सफलता हासिल नहीं कर पा रहे हैं।
दूसरी चीज अगर देखेंगे, ये वाला हिस्सा भी बहुत ज्यादा फूल गया है और ये शनि का हिस्सा है। ये बहुत ज्यादा जब फूलता है ना तो नेगेटिव प्रभाव देता है भाग्य के ऊपर, करियर के ऊपर, और आपके पूरे जीवन को अपने ऊपर ले लेता है। तो ऐसे में बेवजह की बहुत ज्यादा चिंताएँ, डिप्रेशन, तनाव व्यक्ति के अंदर और एक प्रकार का दबाव व्यक्ति के अंदर आ जाता है, या कोई ना कोई वजह ये पैदा करता है जो व्यक्ति के अंदर तनाव देता है, डिप्रेशन देता है और कहीं ना कहीं चीजों को खराब करता है शनि के कारण, ठीक है ना। एक चीज अगर आप और देखें, फिर इस पे भी आते हैं, ये भी बहुत ज्यादा फूला हुआ दिखाई दे रहा है, ये मेन चीज है व्यक्ति के जीवन में। लेकिन यहाँ पे अंगूठा देखते हैं, आप देखेंगे इसका पहला पौरवे से दूसरा पौरवा बहुत लंबा है, ठीक दुगना से भी ज्यादा। ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो ये क्या कह रहा है पता है? आप अपना नुकसान अपनी जल्दबाजी में कर सकते हैं। निर्णयों के कारण आपका जीवन में नुकसान हो सकता है। आपको अपने जीवन काल में बड़ा सोच समझकर निर्णय लेनी है, ठीक है ना। और देखिएगा ये 42 ईयर के बाद, अभी तो दो साल और लगेंगे आपको, मैं अगर कहूं तो 42 नहीं 46 के बाद जो है आपका भाग्योदय यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ऐसे लोगों का 100% मैंने जो देखा है, शुरुआती दौर थोड़ा सा पीड़ादायी रहता है, घर परिवार का भी सुख ऐसे लोगों को थोड़ा कम मिलता है, ठीक है ना। ये चीजें दिखा दिखती हैं। लेकिन छप्पन वर्ष की आयु के बाद पुनः आपका दोबारा भाग्योदय है, एक 46 में है और एक 56 में है, निश्चित तौर पे है। अब वर्तमान में एक चीज देखिएगा, फिर आपके सवाल भी लूँगा। यहाँ पे देखिएगा, ये आपकी इंडेक्स की फिंगर है और इसके नीचे वाला जो ये भाग है, ये हमारी हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य ग्रह होते हैं, ऋषि ग्रह होते हैं, ठीक है ना। ये ब्राह्मणों के, देवताओं के, ध्यान रखिएगा, और ऋषियों के गुरु होते हैं। तो इनसे बड़ा प्रभाव हमारे जीवन में किसी और ग्रह का, प्लेनेट का नहीं पड़ता है। यहाँ पे ये बहुत ज्यादा फूल गए हैं, इनका बहुत ज्यादा दब जाना, बहुत ज्यादा फूल जाना अच्छा नहीं माना जाता है। कहीं ना कहीं ये आपके अंदर धीरे-धीरे ईगो प्रॉब्लम देता हुआ दिखाई दे रहा है और धीरे-धीरे खाने में बड़ी रुचि रखेंगे, भोजन प्रिय बन जाएँगे, कुछ भी खाते रहना, हर समय खाते रहना, इस बात की संभावना बहुत ज्यादा बनती हुई दिखाई दे रही है। अब दूसरी बात देखिएगा, देखिएगा, हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा जो शुभ है या ज़रूरी है, उन चीज़ों का ये मालिक होता है। ऐसे में जब ये बहुत ज़्यादा फूल जाता है या दब जाता है या इसमें कुछ जाल का निशान ऐसी चीज़ें बन जाती हैं, तो ये नेगेटिव फल देता है। ऐसे में आपके अंदर चाहे कितना भी अच्छा ज्ञान हो, कितनी भी अच्छी नॉलेज हो, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए आपके पास प्लेटफॉर्म नहीं होता है। अगर प्लेटफॉर्म आपको मिल भी गया, आप उस चीज़ को यूज़ नहीं कर पाते हैं और यही स्थिति ये आपके साथ दे रहा है। ऐसे में जो दाम्पत्य जीवन का, वैवाहिक जीवन का जो चरम सुख होता है, उसके बीच में ये परिस्थितियाँ खड़ी करता है। व्यक्ति को चरम सुख का भोग नहीं भोगने देता है, बल्कि उल्टा करता है। उसके कारण डिप्रेशन होता है, उसके कारण तनाव हो जाता है, उसके कारण मन खराब हो जाता है, उसके कारण तमाम आयाम आपके जो है खराब होने बैठ जाते हैं। ऐसे में संतान को लेके बहुत ज्यादा चिंताएँ व्यक्ति के जीवन में आ जाती, व्यक्ति बहुत परेशान हो जाता है। पैतृक संपत्ति का ऐसे में लाभ नहीं मिल पाता है और धन को लेके बहुत ज्यादा समस्याएँ आनी शुरू हो जाती हैं। और सभी प्रकार के जो सुख हैं, जो मानव जीवन के लिए चाहिए ही चाहिए, उन सुखों को ये दबा लेता है। ठीक है ना? ऐसे में आप कितना भी पाठ पूजा कर लो, आपको इष्ट कृपा नहीं मिल पाती है। घर के जो बुजुर्ग हैं उनके साथ भी संबंध खराब रहने बैठ जाते हैं या बुजुर्गों की वजह से भी परेशानियाँ आनी शुरू हो जाती हैं, कैश की दिक्कतें आनी शुरू हो जाती हैं। और सबसे बड़ी बात है, ये आपके जीवन से खुशियों को निकाल लेता है, आपको तरक्की नहीं मिलती है। ऐसे में बस केवल गुजारा कर रहा होता है व्यक्ति। मानी तरक्की का मतलब होता है एक लेवल पार करके दूसरे ऑर्बिट में पहुंचना, वो नहीं हो पाता है। और ऐसे में सबसे बड़ी बात है, गुरु नहीं मिलता है। गुरु का मतलब है कि एक अच्छी सलाह देने वाला व्यक्ति, सही दिशा दिखाने वाला व्यक्ति ऐसे में नहीं मिल पाता है। और कहीं ना कहीं जीवन में बहुत बड़ा संघर्ष ऐसे लोगों को करना पड़ता है। अपने आप को अकेला महसूस करते होंगे आप, ये निश्चित तौर पे ये दिखाई दे रहा है। जब तक गुरु ठीक नहीं होगा तब तक आपके जीवन में कुछ भी ठीक नहीं होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। और साथ में आपका सूर्य और शनि भी आ रहे हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम सूर्य और बृहस्पति ही दे रहे हैं आपके जीवन में, ठीक है ना। तो जब तक इन चीजों की बेहतरीन नहीं करोगे तब तक कहीं ना कहीं ये आपके जीवन का मूल यही है, आपको यही ठीक करना है। अब मैं कुछ हिडन क्रियाएं लिख के दूंगा, कुछ इसके उपाय भी दूंगा, मन लगा के करिएगा, उसी विधि से करिएगा। हंड्रेड परसेंट दो वर्षों के बाद आप अपने जीवन को एक बेहतरीन स्थिति में देखेंगे, एक चमत्कारिक ढंग से बदलते हुए देखेंगे, जिससे मन भी प्रसन्न रहेगा, खुशनुमा माहौल बना रहेगा, आंतरिक खुशियों से ओतप्रोत रहेंगे, जहां स्वास्थ्य आरोग्य तंदुरुस्ती भी बहुत अच्छी रहेगी। अपने करियर में भी नए उछाल देखेंगे, अपने को जो है हर प्रकार से सुखी देखेंगे। हाँ, मेहनत बहुत ज्यादा करनी पड़ेगी, लेकिन जब व्यक्ति खुश हो, उसके जीवन में उत्साह हो, ऊर्जा हो, तो वो मेहनत करने से नहीं कतराता है, ठीक है ना। अब देखिएगा आपका जो है पहला सवाल, संतान योग है या नहीं, इस वजह से बहुत ज्यादा परेशान रहती हूं। देखिएगा, मैं स्पष्ट तरीके से कह रहा हूं, घुमा फिरा के बात नहीं करूंगा, वैसे कहना नहीं चाहिए, लेकिन जब तक बृहस्पति आपका बेहतरीन स्थिति में नहीं आएगा तब तक ये संतान सुख आपको प्राप्त नहीं होने देगा, ठीक है ना। है नहीं वो बात अलग है, लेकिन तब तक ये संतान का सुख आपको मिलने ही नहीं देगा जब तक ये ठीक नहीं हुआ, क्योंकि ये गुरु है, आपके जीवन का मूल यही है, ठीक है ना। महिलाओं के जीवन का निर्धारण करने वाला यही होता है, और विवाह की संपूर्ण जिम्मेदारी भी, अ, महिलाओं के हथेली में इसी का होता है। जैसे आप महिला हैं ना, आपका करियर कैसा रहेगा, आपकी शादी कैसी रहेगी, आपकी शादीशुदा जिंदगी कैसी रहेगी, इन तमाम चीज़ों की जिम्मेदारी इन्हीं के पास होती है। वास्तविक रूप में देखा जाए तो बृहस्पति मतलब होता है महिला के जीवन का निर्धारण करने वाला। इसीलिए महिलाओं के जीवन में बृहस्पति देव की अहम रोल होता है, बड़ी भूमिका इनकी पाई जाती है। तो आपको मुख्य रूप से बृहस्पति पे ध्यान देना है, तब जाके आपकी चिंताएं खत्म होंगी, हर कुछ मिलेगा अगर बृहस्पति ठीक रहेगा तो। दूसरा प्रश्न आपने तो दूसरे रूप में लिखा है, लेकिन मैंने एक अलग रूप में इसको बताया है। दाम्पत्य जीवन में बहुत ज्यादा मतभेदता है, वैचारिकता है, ठीक है ना, वैचारिक मतभेद है। आपको लगता है कि उनके जीवन में कोई दूसरा आ गया है और वो आपको तलाक देना चाहते हैं, ठीक है ना, और इस वजह से भी आप बहुत ज्यादा इस रिश्ते से परेशान दिखाई दे रहे हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि उनके जीवन में कोई दूसरा आ गया है।
कहीं ना कहीं ये दो चीजें जो है आपकी हथेली में काफी खराब स्थिति में बैठी हुई दिखाई दे रही हैं और धीरे से छुप के एक राहु की स्थिति भी आपकी हथेली में आ रहा है। हो सकता है अगर ये प्रबल हो जाए और ये स्थितियाँ ऐसी बनी रही, इस रिश्ते से तलाक होगा, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। ठीक है ना? कोशिश करें इस रिश्ते को जितना संभाल के रखना चाहते हैं रखिएगा, उपाय कीजिएगा। ठीक। अच्छा अच्छा, आपने तीसरा प्रश्न पूछा है, क्या मेरी ये शादी चलेगी या टूट जाएगी? क्योंकि अभी जो समय चल रहा है वो बहुत खराब चल रहा है, आर्थिक रूप से भी और मानसिक रूप से भी, दाम्पत्य जीवन के रूप से भी। ठीक, देखिएगा, धन का मालिक भी यही है, करियर का मालिक यही है, दाम्पत्य जीवन का मालिक यही है, और विस्तार फैलाव देना इसका काम है, और नौकरी का मालिक शनि है। ये तीनों चीजें आपकी खराब है। यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो शादी टूटने की नौबत तो नहीं है, चलेगी तो सही, लेकिन ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा कितना आप संभाल के रखना चाहते हैं। उपाय दूँगा, जरूर करें, लाभ होगा। और अभी कम से कम दो सालों तक आपको थोड़ा सा धैर्य बना के चलना है। दो सालों तक बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा ये नहीं कह सकता हूं। चाहे आप कितने भी बड़े एस्ट्रोलॉजर के पास चले जाएँ, कितने भी बड़े कर्मकांडी या तंत्र विद्या वाले व्यक्ति के पास चले जाएँ, समय को नहीं बदल सकता है कोई भी। इस बात का ध्यान रखने। जो कर्माज है प्रारब्ध के, उसका भुगतान आपको करना ही है, ठीक है ना। लेकिन उसके बाद निश्चित तौर पे मैं कह सकता हूं चमत्कारिक रूप से आपके जीवन में बदलाव है और बहुत बड़ा बदलाव है। बस उपाय करते जाएँगे और ईश्वर की शरणागति चल, चलते जाएँगे, बहुत बड़ा लाभ होगा। मेरा आने वाला भविष्य कैसा रहेगा, जो स्थिति चल रही है इससे मैं कब तक बाहर आऊँगी? इस स्थिति से दो साल के बाद आप बाहर आ जाएँगे। आने वाले समय ऐसा रहेगा कि जिससे मन प्रसन्न रहेगा और जीवन में खुशनुमा माहौल बना रहेगा। ये निश्चित तौर पे आपकी हथेली स्पष्ट कह रही है। अब चलते हैं कुछ और चीजों को देख लेते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो धार्मिक भावनाएँ बहुत ज्यादा रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी। कैसी भी स्थिति हो, आराध्य से समर्पण की भावना नहीं उठेगी, विश्वास नहीं उठेगा, विश्वास बना रहेगा।
इसको देखें, ये भी पूरी तरह से इस तरफ की ओर झुकी हुई है। यकीनन आप अपने जीवन काल में बड़ी सफलता तो प्राप्त करेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी। कई बार आपको दौड़ा धूपी का काम भी करना पड़ेगा। ये पूरी तरह से झुकी हुई है इसकी तरफ, निश्चित तौर पे यश पाने की चाह रहेगी, नेम फेम पाने की चाह रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार और फैलाव पाने की चाह भी रहेगी और एक ब्रांड बनकर उभरने की भी चाह रहेगी। ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो ये दोनों उंगलियां लगभग बराबर हैं और दोनों मिडिल फिंगर से छोटी हैं। धन और यश की चाह है। पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत जरूरी हो गया है और जीवन का मुख्य लक्ष्य भी अब यही दिखाई दे रहा है। अच्छी भी बात है, रहना भी चाहिए। सबसे छोटी उंगली देखेंगे तो पूरी तरह से झुकी हुई है इसकी तरफ। धन कमाने की ललक बहुत ज्यादा रहेगी और आगे चलकर इसका लाभ भी बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है, लेकिन ये इसके पहले पौर्व तक नहीं पहुंच पा रही है। तो जिस प्रकार से व्यक्तित्व को उभर करके और एक प्रकार से निखर के आना चाहिए था, वो दबा दबा से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ठीक है ना, गुट गुट से जीता हुआ दिखाई दे रहा है। और धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में भी काफी कमी दिखाई दे रही है। इस कमी को नेचुरल तरीके से पूरा करने के लिए यहाँ तक अपना नाखून बढ़ाएं तो आपको बहुत ही अच्छा लाभ होगा, ये निश्चित तौर पे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ठीक है ना, इसके बारे में मैं पहले ही बता चुका हूं। यहाँ पे अगर हृदय की रेखा को देखते हैं तो ये देवगुरु बृहस्पति से मिल रही है, ठीक है ना। और यहाँ पे थोड़ा सा ये क्लियरिटी की स्थिति में नहीं है, तो एक योगा दे रहा हूं और एक क्रिया दे रहा हूं। थोड़ा सा आपका जो रिश्तों का प्रभाव है वो आपके जीवन में एक मिठास स्वरूप में आ जाए, जो पृथ्वी तत्व है आपके अंदर वो जागृत हो जाए। तो उसके लिए मैं कुछ योगा और कुछ क्रियाएं हिडन वाली दे रहा हूं, लिख करके आपके व्हाट्सएप नंबर पे जरूर करिएगा। ये यहाँ पे बृहस्पति से प्रभावित हो रहा है, ये बहुत अच्छी बात है। आगे आपके व्यवहार में ये बहुत बड़ा परिवर्तन करने जा रहा है। खास करके दो वर्षों के बाद आपकी जीवन में इसकी श्रेष्ठता और उभर रही है। सबके लिए सोचने वाला जो व्यक्तित्व है आपका, वो बहुत तीव्र मामले में वो उभरेगा और आपको एक अच्छा नॉलेजेबल इंसान बनाएगा, एक बुद्धिमान और एक तेजस्वी।
प्रेम के मामले में ये बहुत श्रेष्ठ बना रहा है, जिसको भी प्रेम करेंगी, हृदय की गहराई से प्रेम करेंगी, चाहे आपका बच्चा हो, चाहे आपका हस्बैंड हो, चाहे भाई हो, चाहे माँ हो, चाहे एक दोस्त हो, ठीक है ना? अंत तक निभाने वाला व्यक्तित्व आपका रहेगा, लेकिन स्वाभिमान की भावना बहुत ज़्यादा रहेगी, स्वाभिमानी होंगे। इसमें कभी-कभी अभिमान का पुट भी आएगा, लेकिन उससे कोई दिक्कत नहीं है। पूर्ण तो विश्वासी रहेंगी, विश्वास किया जा सकता है, ऐसा व्यक्तित्व रहेगा। निर्मल हृदय का व्यक्तित्व उभर कर आ रहा है। जब आपका सूर्य एक बेहतरीन स्थिति में आ जाएगा, सूर्य में जो दोष चल रहा है वो खत्म हो जाएगा, तो आपको मान, पद, प्रतिष्ठा, ऊंचे पद की भी प्राप्ति होगी अपने करियर में, इसमें कोई संदेह नहीं है। आगे चलकर बृहस्पति का बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा, सूर्य का बेहतरीन प्रभाव पड़े पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो दो से ढाई वर्ष के बाद अगर मैं देखूं तो चाहे आप व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन निश्चित तौर पे गारंटी के साथ कह रहा हूं आप जिएंगे। ये यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है। मस्तिष्क रेखा देखेंगे तो मस्तिष्क रेखा भी आपकी बहुत सुंदर है, नो डाउट बहुत अच्छी सुंदर यहाँ पे दिखाई दे रही है, लेकिन इसमें कहीं कहीं दीप हैं, कहीं कहीं जो है रेखाएं काट रही हैं, ऐसे में तनाव की स्थिति रहती है। मस्तिष्क है ना, ठीक है ना, डिप्रेशन की स्थिति रहती है, जल्दी जल्दी एंजाइटी की समस्या रहती है, ठीक है ना, और हथेली में पैसा नहीं बच पाता है, धन के मामले में ये बीमार अवस्था में ले जाता है। तो इसके लिए एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं, प्रॉपर तरीके से करेंगे आपको लाभ होगा। दूसरी बात अगर मैं देखूं तो बौद्धिक स्तर आपका बहुत अच्छा रहेगा, मानसिक संतुलन आगे चलकर बहुत सुंदर है। यहाँ पे देखेंगे तो ये जीवन रेखा इस प्रकार से जा रही है, तो ये थोड़ा अस्थिरता है, जीवन में अड़चने हैं, इस चीज को दिखाता है। क्योंकि इसकी सपोर्ट लाइन भी उभर रही है, तो इसका मतलब है कि हनुमान जी की पूरी तरह से शरणागति आपको जाना होगा। डेली ये मत कहे कि कोई क्या कहेगा, या यूट्यूब में अलग-अलग प्रकार से बताते हैं, लोग अलग-अलग प्रकार से बताते हैं, तो इस चीज़ में मत जाइएगा। सुबह स्नान इत्यादि करके और अपने जो है जो भी क्रियाएं दूंगा उस क्रियाओं को पूरा करने के बाद डेली हनुमान चालीसा का कम्बल के आसन पे एक लाल आसन बिछा के बैठ करके पूरब दिशा की तरफ मुख करके और डेली हनुमान चालीसा और हनुमान अष्टक का नियमित रूप से मन से एक बार है, तीन बार है, ग्यारह बार है, जितना आप कर सकते हैं करिएगा।
सुबह और शाम को भी कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आपको बड़ा लाभ होगा इससे, ठीक है ना। आपकी करियर और धन की रेखा देखेंगे तो कहीं ना कहीं इस प्रकार से जा रही है। आगे खुद के बलबूते पे आप जो है अपना घर बनाएंगे, ये निश्चित है। भगवान शंकर और मां पार्वती की भी आपके ऊपर बहुत बड़ी कृपा है, इसका भी आपको लाभ होगा। यहाँ पे देखेंगे तो अभी 18 महीने तक तो थोड़ा सा मानसिक चिंताएं ज्यादा रहती हुई दिखाई दे रही हैं, संघर्ष ज्यादा रहता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन दिव्य योग ध्यान क्रिया से, दिव्य सूर्य क्रिया से चीजें बैलेंस अवस्था में आएंगी, ये निश्चित तौर पे दिख रहा है। घूमने फिरने के आगे खूब शौकीन रहेंगे, यात्राओं का बड़ा मौका मिलेगा जिससे मन प्रसन्न रहेगा, खुशनुमा माहौल बना रहेगा। ये देखिएगा, ये शुक्र है, ये कला है, सौंदर्य है, सुंदरता है, इन सब चीजों के लिए और एक सुखद जीवन जीने के लिए हथेली में इसका पुष्ट होना जरूरी है। आपकी हथेली में ये धीरे धीरे सुंदर अवस्था में उभर रहा है, तेजोमय अवस्था में आ रहा है। आपको भी आगे चलकर ये बहुत बड़ा तेजस्वी बना रहा है। आपकी पर्सनैलिटी को भी ये निखारता हुआ दिखाई दे रहा है, इसकी खूबसूरती को बढ़ा रहा है और जो सुंदरता है, जो आकर्षण है, वो आपके अंदर विद्यमान होगा, इस चीज को बता रहा है। हर परिस्थिति को झेलने की ताकत भी देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो बहुत अच्छा समय है आगे ग्रहों की वजह से। यहाँ पे थोड़ा सा ये मानसिक अशांति, मानसिक चिंता और मैरिटल लाइफ का मालिक है तो दाम्पत्य जीवन के सुखों में भारी कमी करता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन दिव्य योग ध्यान क्रिया करें, लाभ होगा। निम्न मंगल देखें और उच्च मंगल देखें तो आगे चलकर पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, कोई भी आपसे मिलेगा वो कंफर्टेबल फील करेगा। इसके बारे में मैंने पूरा बता दिया है, इसके बारे में भी मैंने बता दिया है। यहाँ पे एक लाइन भी जा रही है, आगे चलकर भगवान विष्णु की भी बड़ी कृपा यहाँ पे आपके ऊपर दिखाई दे रहा है, ठाकुर जी की। इसके बारे में मैंने बता दिया, देखिएगा ये बहुत कमजोर स्थिति में है, बहुत गलत स्थिति में सूर्य बैठे हुए हैं। दिव्य सूर्य क्रिया जरूर करें, लाभ होगा। यहाँ पे देखेंगे तो थोड़ा सा हरी सब्जी है, हरे फल है, हरी दालों का सेवन ज्यादा करें। और अगर आपको परफ्यूम से एलर्जी नहीं है तो रोज नहाने के बाद चंदन का परफ्यूम लगाएं। 10-11 दिन तक रोज जो है ब्रश करने के बाद दो पत्ती तुलसी का सेवन करें। एक हरा रुमाल अपनी जेब में या अपने ऑफिस के बैग में रखें, उसको यूज न करें, एक सिंबल के तौर पे रखें, आपको बड़ा लाभ होगा। चंद्रमा के बारे में कहूँ तो चंद्रमा अच्छी अवस्था में आ रहा है, आगे चलकर इसका बहुत बड़ा लाभ होगा, मन मजबूत रहेगा, कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहेगा, आगे चलकर शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी बढ़िया रहेगा।
और कहीं ना कहीं जो है, जो एंजाइटी है, जो डिप्रेशन है, जो तनाव है, इस स्थिति से आप लगभग दो वर्षों में उभर कर बाहर आ जाएंगे। तो अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको बड़ा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।